जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बृहस्पति सप्तम भाव में नहीं देता है वैवाहिक सुख। अगर कुंडली में गुरु मजबूत हो तो सफलता का कदम चूमना बिल्कुल तय है। देखिए, जीवन में हर क्षेत्र में सफलता के पीछे गुरु ग्रह की स्थिति बेहद महत्वपूर्ण जो है मानी जाती है। और ऐसा देखा गया है कि जिस स्त्री अथवा पुरुष की कुंडली में गुरु सप्तम भाव में विराजमान होते हैं तो उनका वैवाहिक जीवन विलंब से आरंभ होता है या फिर किन्हीं कारणों से दाम्पत्य जीवन के सुख में कमी रहती है। पति पत्नी में अनबन और क्लेश के कारण गृहस्थी में उथल पुथल मची रहती है। यदि गुरु के कारण विवाह में विलंब हो रहा हो तो गुरु को प्रसन्न करना चाहिए। गुरु को प्रसन्न करने के लिए भगवान विष्णु की उपासना सबसे श्रेष्ठ जो है मानी जाती है, सर्वश्रेष्ठ होती है। कुंडली में अगर गुरु मजबूत हो तो सफलता का कदम चूमना बिल्कुल तय है। सफलता के पीछे सकारात्मक ऊर्जा का होना अहम होता है और यही काम गुरु करते हैं। गुरु आशावादी बनाता है और निराशा को जीवन में प्रवेश नहीं करने देता। इसके फलस्वरूप सफलता खुद ब खुद कदम चूमने लगती है और सफलता मिलती रहती है। तब जिंदगी में खुशहाली आ जाती है। गुरु के प्रभाव की झलक जातक के चेहरे व शरीर से दिख जाती है। व्यक्ति के चेहरे पर तेज व चमक होती है। व्यक्ति हष्ट-पुष्ट होता है। गुरु बृहस्पति को शुभ ग्रह जो है माना गया है। गुरु लगन में बैठा हो तो बली होता है और यदि चंद्रमा के साथ कहीं भी बैठा हो तो चेष्टा बली माना जाता है। गुरु बृहस्पति जातक को मजिस्ट्रेट, वकील, प्रिंसिपल, गुरु और पंडित, ज्योतिषी, बैंक मैनेजर, सुनार, एमएलए, मंदिर के पुजारी, यूनिवर्सिटी के अधिकारी, एमपी, प्रसिद्ध और नेता के गुण आदि जो है बना देता है। अच्छा गुरु उच्च कोटि की सिद्धियां कराता है। यदि गुरु कमजोर है तो इनमें से कुछ भी नहीं मिलेगा। गुरु आध्यात्मिक ऊंचाइयों को पाने नहीं देता है। कमजोर गुरु तमाम मुश्किलें जो है इंसान की पैदा कर देता है, जीना मुहाल कर देता है। बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं। किसी काम में यश ऐसे व्यक्ति को नहीं मिलता। घर पर पैसे की तंगी बनी रहती है और स्वास्थ्य पर इसका असर दिखने लगता है। जन्म कुंडली में गुरु का अनिष्ट प्रभाव अनेक रोग देता है। इनमें मुख्यतः लंबी अवधि के रोग होते हैं। ऐसे रोग होते हैं जिनके कारण बार-बार डॉक्टर को बदलना पड़ता है। मोटापा, शुगर, चर्बी के रोग, पीलिया, कंठ व फेफड़े की सूजन, पेट का वायु से फूलना आदि कई प्रकार के जो है रोग हो जाते हैं। गुरु धन व संपन्नता का भी ग्रह है। गुरु यदि पीड़ित अवस्था में हो तो जातक को धन हानि व दरिद्र बनाता भी है। गुरु का अशुभ प्रभाव होने पर चाहे जातक जितना भी कमा ले, धन इकट्ठा नहीं कर पाता। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि अगर कुंडली में गुरु कमजोर हो तो उसे मजबूत कैसे किया जाए और कैसे घर में खुशहाली लाई जाए। देखिए, बृहस्पति को बृहस्पति वाले दिन व्रत करना चाहिए। गुरुवार के दिन केले की जड़ में एक लोटा जल, उसके अंदर हल्दी, गुड़ और चने की दाल डालकर पूजा करनी चाहिए। उस दिन केला नहीं खाना चाहिए। आप अपनी कुंडली किसी अच्छे ज्योतिष या पंडितों द्वारा दिखाकर समाधान भी ले सकते हैं। और यदि आप अपनी कुंडली हमको दिखाना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं और अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। गुरु की कृपा से सब कुछ अच्छा ही होता जाएगा, इसलिए आप अपनी कुंडली में गुरु ग्रह को मजबूत जरूर करें। तो मेरे प्रिय दर्शकों, हर रोज आपके लिए विशेष चीज़ें लेकर आता हूँ। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप अपनी कुंडली के अनुसार आप जानना चाहते हैं कि बेस्ट रतन कौन सा रहेगा, कौन सा रुद्राक्ष आपको पहनना चाहिए, तो आप हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। यदि आप वीसा यंत्र प्राप्त करना चाहते हैं, चमत्कारी वीसा यंत्र है, तो भी आप संपर्क कर सकते हैं। आप हमारे दिए गए नंबर पर जरूर संपर्क करें। तो मेरे प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय भैरव बाबा की।